Hey guys, welcome to the session. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं current affairs mcqs के पार्ट थर्ड की, जो आने वाले एग्ज़ाम UPSC CSE के प्री के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं, जिसका पहला क्वेश्चन है, मलेरिया के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to malaria consider the following statement, और इनमें से बताइए कौन से सही हैं, करेक्ट कौन सा है। यह एक रक्त जनित रोग है जो प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है। It is a blood borne disease caused by the Plasmodium parasite. मानव शरीर में प्रवेश करने के बाद परजीवी शुरू में यकृत कोशिकाओं के भीतर वृद्धि करते हैं, उसके बाद श्वेत रक्त कोशिकाओं को नष्ट कर देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप डब्ल्यू बी सी की क्षति होती है। After entering the human body, parasites initially multiply within the liver cells and then attack the white blood cells या W B Cs, resulting in their rupture. विश्व स्तर पर मलेरिया के सबसे ज़्यादा मामले अफ्रीका में पाए जाते हैं। Africa has the biggest burden of malaria in the whole world. तो मलेरिया के बारे में अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बताना है इनमें से कौन से सही कथन है। पहला और तीसरा सही है इसमें। यह एक रक्तजनित रोग है, प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है, और विश्व स्तर पर मलेरिया के सबसे ज़्यादा मामले कहाँ पाए जाते हैं? अफ्रीका में। पहले तीसरा का मतलब है ए आंसर हो जाएगा इसका। डिटेल इसमें थोड़ी बड़ी है, टाइम लगेगा, आप लोग इसको पॉज करके पढ़ लेना और जो काम की चीज़ें हैं वो अपने नोट्स में नोट डाउन कर सकते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, consider the following statements. ग्रामीण विकास मंत्रालय पी एम ए वाई जी को कार्यान्वित करता है। The ministry of rural development implements P M A Y G. इसका उद्देश्य उन सभी ग्रामीण परिवारों को बुनियादी सुविधाओं के साथ एक पक्का घर प्रदान करना है जो बेघर हैं या कच्चे या जीर्ण शीर्ण घरों में रह रहे हैं। It aims to provide a pakka house with basic automatic sorry amenities to all rural families who are homeless और लिविंग इन कच्चा और डिलैपिडेटेड हाउस। मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल में पी एम ए वाई जी के तहत आवासों की पूर्णता दर राष्ट्रीय औसत से अधिक है। Madhya Pradesh and West Bengal have a competition rate completion rate of houses under P M J A Y G above the national average. सही आंसर देने इसमें से कौन से हैं? इसमें पहले और दूसरे दोनों सही हैं, ए आंसर हो जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड।
इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आप इसको पॉज करके यहाँ पर पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. Stagflation को एक ऐसी स्थिति के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसमें मूल्य वृद्धि में गिरावट के साथ साथ आर्थिक विकास की गति कम हो जाती है। Stagflation is defined as a condition in which price rise is declining at the same time economic growth slow down. मुद्रास्फीति को भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड द्वारा मौद्रिक नीति में उचित परिवर्तन के माध्यम से नियंत्रित किया जाता है। Stagflation is controlled by the Security Exchange Board of India through appropriate changes in monetary policy. इसमें से बताना है कौन से सही हैं स्टैगफ्लेशन के या मुद्रास्फीति के बारे में। पहला दूसरा दोनों ही गलत है, इसमें कोई सा भी सही नहीं है, डी आंसर हो जाएगा। डिटेल पढ़ लेना इसकी और जो चीज़ें काम की हैं वो नोट डाउन कर लेना। विश्व पर्यावरण दिवस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement regarding World Environment Day. जागरूकता और पर्यावरण संरक्षण को प्रोत्साहित करने के लिए प्रत्येक वर्ष पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। World Environment Day is celebrated on fifth June every year to encourage awareness and environmental protection. संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन के पहले दिन उन्नीस सौ बहत्तर में विश्व पर्यावरण दिवस की स्थापना की। The United Nation General Assembly established the World Environmental Day in 1972 on the first day of the Stockholm Conference on the Human Environment. विश्व पर्यावरण दिवस 2021 ने पारिस्थितिकी तंत्र बहाली पर संयुक्त राष्ट्र दशक 2021 से 30 की शुरुआत की। World Environment Day 2021 kicked off the UN Decade on Ecosystem Restoration Restoration 2021 to 2030. सही उत्तर देना है कौन सा इसमें सही आंसर है विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में। तो इसमें पहला दूसरा तीसरा तीनों सही है, डी आंसर हो जाएगा। इसको स्क्रीनशॉट ले लो या पॉज करके पढ़ लेना इसको। लाइफ मूवमेंट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to the life movement consider the following statement. सही आंसर कौन सा है ये बताना है। लाइफ का विचार भारत द्वारा वर्ष 2021 में ग्लासगो में 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के दौरान प्रस्तुत किया गया था। The idea of life was introduced by India during the 26 United Nations Climate Change Conference of the Parties यानी COP 26 in Glasgow in 2021।
इसका उद्देश्य प्रचलित उपयोग और निपटान अर्थव्यवस्था को एक चक्रीय अर्थव्यवस्था द्वारा प्रतिस्थापित करना है। The movement aims to replace the prevalent use and dispose economy by a circular economy. इस मिशन की योजना व्यक्तियों के एक वैश्विक नेटवर्क बनाने और उसका पोषण करने की है, जिसका नाम प्रो प्लेनेट पीपल यानी पी थ्री है। The mission plans to create and nurture a global network of individuals namely pro planet people और P three. Which of the statements given above is or are correct? तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही हैं इसके, डी आंसर हो जाएगा। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पॉज कर सकते हैं इसको, इसको डिटेल पढ़ सकते हैं। भारी धातुओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to heavy metals consider the following statements. भारी धातुएं प्राकृतिक रूप से पृथ्वी की क्रस्ट में मौजूद होती हैं। Heavy metals are naturally present in the earth crust. खनन, औद्योगिक और कृषि कार्य पर्यावरण में भारी धातुओं के सभी मानव जनित स्रोत हैं। Mining, industrial and agriculture operations are all anthropogenic, sorry, anthropogenic sources of heavy metals in the environment. सीसा, लोहा, निकल, कैडमियम आदि धातुएं भारी धातुओं के उदाहरण हैं। Metals like lead, iron, nickel, cadmium etcetera are examples of heavy metals. भारी धातुओं का प्रभाव चिरस्थायी नहीं होता, बल्कि उनका नकारात्मक प्रभाव कुछ ही दिनों में दूर हो जाता है। The effect of heavy metals is not everlasting and their negative effect goes off within just a few days. Which of the statements given above is or are correct? भारी धातुओं के बताने बारे में बताना है कौन सा सही है। तो पहला, दूसरा, तीसरा सही है इसमें, first, second, third, A answer हो जाएगा इसका, बाकी गलत है। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस या जीईएम पोर्टल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है बताना है। Which of the following statement is or are correct with reference to government e market place portal? यह केवल सामान्य उपयोग की वस्तुओं की ऑनलाइन खरीद की सुविधा के लिए एक राष्ट्रीय सार्वजनिक खरीद पोर्टल है। It is a one stop national public procurement portal to facilitate online procurement of common use goods only. GEM पर उपलब्ध वस्तुओं तथा सेवाओं के लिए मंत्रालयों और केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों द्वारा वस्तुओं व सेवाओं की खरीद करना अनिवार्य है। The procurement of goods and services by ministries and the central public sector enterprises is mandatory for goods and service available on GEM. कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय जीईएम पोर्टल की नोडल एजेंसी है।
The ministry of agriculture and farmers welfare is the in is the nodal agency of GEM portal. तो इसमें से सही विकल्प का चयन करना है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के बारे में। केवल दूसरा वाला इसमें सही है, बाकी दोनों गलत है। सार्वभौमिक सेवा दायित्व निधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to universal service service obligation fund consider the following statement. USOF वर्ष 2002 में दूरसंचार विभाग के तहत बनाया गया था। The USOF was created under the department of telecommunication in 2002। USOF यह सुनिश्चित करता है कि ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों में लोगों के लिए आर्थिक रूप से उपयुक्त कीमतों पर गुणवत्तापूर्ण आईसीटी सेवाओं तक सार्वभौमिक गैर भेदभावपूर्ण पहुंच हो। यह निधि व्यपगत निधि है, ये भी था इसका एक। This fund is a lapsable fund. USOF ensure universal non discriminatory access to quality ICT services at economically efficient prices to people in rural and remote areas. सही आंसर देना इसमें से सही कौन सा है? तो फर्स्ट और थर्ड तीन दोनों सही है, इसके सी आंसर है। निम्नलिखित कथनों में से कौन से कौन से सही है बताना है। Which of the following statements is are correct. Rubber कार्बनिक यौगिक आइसोप्रोपीन से प्राप्त पॉलीमर पॉलीमर से बना होता है। Rubber is made up of polymer derived from the organic compounds isoprene. Rubber एक सुसंगत लोचदार ठोस पदार्थ है जो उष्णकटिबंधीय पेड़ों से के लेटेक्स से प्राप्त होता है। Rubber is a coherent elastic solid obtained from the latex of tropical trees. सही उत्तर देना इसका करेक्ट आंसर रबड़ के बारे में। दोनों सही है इसमें, सी आंसर हो जाएगा, पहला भी और दूसरा भी। प्राकृतिक रबड़ आइसोप्रीन आइसोप्रोप्रीन का एक बहुलक है जो एक कार्बनिक यौगिक है। रबड़ एक सुसंगत लोचदार ठोस पदार्थ है और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाने वाले पेड़ों के लेटेक्स से प्राप्त होता है, जिसमें हेबिया ब्रिसिलिएंसिस सबसे महत्वपूर्ण है। रबड़ के पेड़ों के रोपण के बाद लगभग बत्तीस वर्षों तक ये आर्थिक लाभ प्रदान करते हैं। लैंडोल्फिया वर्ग की लताओं के से कांगो रबड़ का उत्पादन होता है। इन लताओं को खेतों में नहीं उगाया जा सकता, जिसके परिणामस्वरूप कांगो में जंगली पौधों का बड़े पैमाने पर दोहन हुआ है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement. Bharat और ओमान ने विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग कार्यक्रम पर हस्ताक्षर किए। India and Oman signed a programme of cooperation POC in the field of science and technology.
भारत का संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता है। India has a comprehensive economic partnership agreement with UAE. Bharat ने कुवैत के साथ एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। India has signed a free trade agreement with Kuwait. Saudi Arab और भारत ने स्टार्टअप ब्रिज पर समझौते समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। Saudi Arabia and India has signed the agreement on startup bridge. Correct answer देने हैं, यानी सही उत्तर कौन से होंगे। तो पहला और दूसरा ही सही है इसमें, ये आंसर हो जाएगा इसका फर्स्ट एंड सेकंड। इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो को रोक के आप पढ़ सकते हैं डिटेल को। तो आज की वीडियो में इतने रखेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। फिर मिलेंगे नई वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।